हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाना सीखेंगे ब्लाउज़ बैक नेक पर बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन। तो चलिए फ्रेंड, इसे बनाना शुरू करते हैं। अब आपके ब्लाउज़ की जितनी भी लेंथ होगी उसमें आप एक इंच प्लस कर दीजिए। मेरी जो ब्लाउज़ की लेंथ है वो है तेरह इंच की। एक इंच प्लस करने के बाद यह चौदह इंच का हो जाएगा। शोल्डर मैंने रखी है साढ़े छः इंच। आप अपने मेज़रमेंट के हिसाब से शोल्डर की चौड़ाई रखिए। आर्म होल की लंबाई भी मैंने रखी है साढ़े छः इंच। तो इस तरीके से मार्क करने के बाद लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इस ब्लाउज़ को मैं छत्तीस इंच चेस्ट साइज़ के अकॉर्डिंग तैयार करूँगी। तो छत्तीस का हम यहाँ पर चौथा हिस्सा लेंगे, नौ इंच, और डेढ़ इंच यहाँ पर सिलाई मार्जिन ऐड कर लेंगे। कमर की फिटिंग है तीस इंच, तो तीस का यहाँ हम चौथा हिस्सा लेंगे साढ़े सात इंच, एक इंच टक्स के लिए रहेगा और यहाँ भी हम डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन ऐड कर लेंगे। तो यहाँ तक मार्किंग करने के बाद लाइन ड्रॉ कर लेंगे और आर्म होल का शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरीके से। यहाँ नीचे से चौड़ाई की तरफ हम पाँच इंच पर मार्क कर लेंगे। यह मार्क हमारी टक्स के लिए होगी, आधा इंच सिलाई में दब जाएगा। और यहाँ से ऊपर की ओर फिर से हम आधा इंच पर मार्क कर लेंगे और इन दोनों मार्क को मिलाते हुए लाइन ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पर नेक की चौड़ाई मैंने रखी है पौने चार इंच, तो पौने चार इंच पर मार्क करेंगे और यहाँ पर आधा इंच शोल्डर डाउन कर लेंगे। उसके बाद इस पर लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ तक मार्किंग करने के बाद चलिए फ्रेंड, अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो टक्स के पास हम छोटी सी कट लगा लेंगे और बाकी जो हमने लाइन ड्रॉ करी है उस पर भी कट लगा लेंगे। ये देखिए यहाँ पर भी हम कट लगा लेंगे और इसके सेंटर पर भी कट लगा लेंगे, ऊपर के साइड भी और नीचे के साइड भी। तो सेम मेज़रमेंट का ही हम मेन फैब्रिक भी कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, मेन फैब्रिक मैंने कट कर लिया है और सभी तरफ से इसे हाफ हाफ इंच एक्स्ट्रा रखा है। तो मेन फैब्रिक को अभी के लिए हम साइड कर देते हैं। अब हम पेस्टिंग पेपर लेंगे और इसे सेंटर से एक बार फोल्ड कर लेंगे। तो ये देखिए एक बार मैंने इसे फोल्ड कर लिया है। तो इसे हमें कितना लेना है वो देख लेते हैं। तो देखिए लंबाई में हमें इसे लेना है चौदह इंच और चौड़ाई में पाँच इंच। तो इस तरीके से आप भी पेस्टिंग पेपर कट कर लीजिए इसी मेज़रमेंट का ही। अब यहाँ पर नेक की चौड़ाई हम रखेंगे पौने चार इंच, तो पौने चार इंच पर मार्क कर लेंगे। नीचे के साइड भी पौने चार इंच पर मार्क कर लेंगे और इस पर लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ से नीचे की ओर चार इंच पर हम मार्क कर लेंगे और इस पर लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने लाइन खींच लिया है और हल्का सा राउंड में घुमाते हुए इस पर गले का शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब इसी लाइन से नीचे की ओर हम नौ इंच पर मार्क कर लेंगे और इसका सेंटर मार्क निकाल लेंगे। तो नौ का आधा आएगा साढ़े चार इंच, तो साढ़े चार इंच पर हम मार्क कर लेंगे।
और इसका भी हम सेंटर मार्क निकाल लेंगे। तो साढ़े चार इंच का आधा आएगा, सवा दो इंच। तो सवा दो इंच पर हम मार्क कर लेंगे। ये देखिए, इसका आधा कर लेंगे और मार्क कर लेंगे। यहाँ भी हम इसका सेंटर मार्क निकाल लेंगे। ये देखिए, ऊपर के साइड भी सवा दो दो इंच पर मार्क कर लेंगे और इन सभी मार्क को तिरछे में मिलाते हुए लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए, जैसे मैं कर रही हूँ वैसे आप भी करते जाइए। ये देखिए, इस तरीके से तिरछे में हमें मार्क को मिला लेना है। लाइन ड्रॉ करने के बाद यह डिज़ाइन कुछ इस तरीके का दिखेगा। इसके दूसरे पार्ट पर भी हम सेम इसी तरीके से मार्क को गहरा कर लेंगे। अब एक इंच की दूरी पर बाकी एक्स्ट्रा पेपर हम कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरीके की रेगुलर नई नई डिज़ाइन सीखने के लिए। तो ये देखिए, इस तरीके से हमने एक्स्ट्रा पेपर कट कर लिया है। अब इसके सेंटर पर भी हम कट लगा लेंगे दोनों साइड। ये देखिए, अब हम अस्तर के कपड़े को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जो हमने पेपर अभी कट किया है उसको भी ओपन कर लेंगे और इस तरीके से सेंटर से सेंटर इसे मिला लेंगे, ऊपर के साइड भी और नीचे के साइड भी। ये जो हमारा पेस्टिंग वाला भाग है वो नीचे के साइड होना चाहिए। ये देखिए, ये पेस्टिंग वाला भाग हमारा नीचे के साइड रहेगा। उसके बाद अच्छे से सेट करने के बाद इस पर हम प्रेस चला लेंगे। तो प्रेस चलाने के बाद अब हम मेन फैब्रिक लेंगे और इसके दोनों साइड सेंटर पर कट लगा लेंगे और इसे ओपन करते हुए अस्तर के कपड़े को इसके ऊपर बिछा लेंगे। मेन फैब्रिक हमने सीधा रखा है, उसके ऊपर हम अस्तर के कपड़े को बराबर सेट कर देंगे। सेंटर से सेंटर हमारा मिला हुआ होना चाहिए। अब इस पर हम रस्सी लगाएंगे। तो रस्सी मैंने यहाँ पर छः पीस कट किया है। आप अपने पसंद के हिसाब से रस्सी की लंबाई रख सकते हैं। यहाँ मार्किंग के ऊपर से हम सिलना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए, पहले तो हम अच्छे से लॉक लगा लेंगे और मार्किंग के ऊपर सिलाई चलाते हुए यहाँ पर लाके स्टॉप कर देंगे। अब हम इसके अंदर से डोरी रस्सी लगाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, डोरी रस्सी मैंने ले लिया है। उसको अंदर से इस तरीके से घुसाएंगे और नीडल से अच्छे से टच कर देंगे। ये देखिए, नीडल हमारा टच होना चाहिए रस्सी से। अब प्रेशर फुट को हम नीचे करेंगे और इस पर अच्छे से लॉक लगा लेंगे। ये देखिए, अच्छे से दो से तीन बार हमने यहाँ पर लॉक लगा लिया है। अब कपड़े को घुमा करके मार्किंग के ऊपर से हम सिलाई चला लेंगे। ये देखिए, और यहाँ पर लाके फिर से स्टॉप कर देंगे। कपड़े को घुमा करके रस्सी लेंगे और इसे फिर से अंदर की ओर ले जाएंगे और नीडल से टच कर देंगे। ये देखिए, नीडल से टच करने के बाद प्रेशर फुट को दबाएंगे और यहाँ भी हम अच्छे से लॉक कर लेंगे। ये देखिए, लॉक करने के बाद फिर से कपड़े को घुमाएंगे और मार्किंग के ऊपर सिलाई चला लेंगे। सेम प्रोसेस यूज़ करते हुए हम लास्ट वाले में भी रस्सी अटैच कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियोस देखना आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए। इससे हमें आगे वीडियो बनाने की मोटिवेशन मिलते रहती है। तो प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक और कमेंट ज़रूर कर दिया कीजिए। तो ये देखिए, लास्ट हमने रस्सी यहाँ पर अटैच कर लिया है। अब कपड़े को घुमाते हुए नीचे के साइड भी हम सिलाई चला लेंगे। तो सेम तरीके से ब्लाउज के दूसरे पार्ट पर भी हम सिलाई चलाते हुए रस्सी को अटैच कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, सिलाई मैंने इस पर चला लिया है। अब इसके सेंटर पर कट करके इसका हम दो भाग कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से दो भाग मैंने कर लिया है। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, और इसके कॉर्नर पर हम लास्ट तक कट कर लेंगे। गले के साइड भी हम छोटी-छोटी कट लगा लेंगे ताकि अच्छे से यह पलट जाए फिनिशिंग के साथ। ये देखिए, अस्तर के कपड़े को इस तरीके से बैक साइड ले जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, बहुत ही इजी तरीके से हमारा यहाँ पर कॉर्नर निकल जाएगा। इस तरीके से रस्सी को खींचेंगे तो ये देखिए बहुत ही प्यारा सा हमारा यह डिज़ाइन दिखेगा। इस पर हम अच्छे से प्रेस लगा लेंगे। प्रेस करने के बाद इसे हम पलट लेंगे और बाकी किनारे पर भी सिलाई चलाकर अस्तर और मेन फैब्रिक को अटैच कर लेंगे। लास्ट पर हम अच्छे से लॉक लगा लेंगे और धागे की कटिंग करते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक भी कट कर लेंगे। तो सेम तरीके से हम दूसरे पार्ट को भी रेडी कर लेंगे। ये देखिए, दूसरे पार्ट को भी मैंने रेडी कर लिया है। अब हम इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा लेंगे। यह ऑप्शनल है, अगर आप सिलाई चलाना चाहते हैं तो बिल्कुल चला सकते हैं, अगर आप नहीं चलाना चाहते हैं तो ऐसे भी रख सकते हैं, या फिर आप इसके ऊपर लेस भी लगा सकते हैं कोई सा भी मैचिंग का। तो ये देखिए, यहाँ तक हमने टॉप स्टिच लगा के कंप्लीट कर लिया है। फिनिशिंग के साथ हम धागे की कटिंग कर लेंगे। अब हम रस्सी पर लगाएंगे कपड़े का ही लटकन। तो ये देखिए फ्रेंड, बहुत सारी मैंने यहाँ पर स्क्वायर शेप में कपड़ा कट किया है साढ़े तीन इंच का।
एक में हमें तीन पीस लगाना है तो यहाँ पर तीन है तो नौ पीस हमारा यहाँ एक साइड में लग जाएगा। तो इस तरीके से सिंगल पीस लेके ट्रायंगल शेप में इसे हमें फोल्ड कर लेना है। उसके अंदर हम रस्सी को अच्छे से सेट कर देंगे और किनारे पर दो से तीन बार लॉक लगा लेंगे। फिर सिलाई चलाते हुए नीचे के साइड भी फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने नीचे के साइड के कपड़े को भी फोल्ड कर लिया है। लास्ट पर भी हम अच्छे से लॉक लगा लेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक और धागे की कटिंग कर लेंगे। उसके बाद इसे हम सीधा कर लेंगे। सेकंड पीस को भी हम इसी तरीके से ट्रायंगल में फोल्ड कर लेंगे और रस्सी को एक से डेढ़ इंच की दूरी पर सेट कर देंगे। ये देखिए, लॉक लगाते हुए इसके किनारे पर सिलाई चला लेंगे। लास्ट में हमें इस तरीके से कपड़े को फोल्ड कर लेना है और यहाँ पर भी लॉक लगा लेना है। एक्स्ट्रा कपड़े की हम यहाँ पर भी कटिंग कर लेंगे और इसको भी पलट करके सीधा कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके का हमारा यहाँ पर यह डिज़ाइन दिखेगा। एक लटकन हमें यहाँ पर और लगा लेना है। यहाँ भी हमें एक से डेढ़ इंच गैप रखना है रस्सी का और इसके किनारे से सिलाई चलाते हुए इसे भी हम कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने कपड़े को फोल्ड कर लिया है और अच्छे से लॉक लगा लिया है। एक्स्ट्रा कपड़ा हम कट कर लेंगे और इसको पलट करके सीधा कर लेंगे। ये देखिए तीन लटकन हमने यहाँ पर लगा लिया है। तो सेम इसी तरीके से बाकी रस्सी पर भी हम तीन तीन लटकन लगा लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, तीनों पर हमने लटकन लगा लिया है। अब हम कपड़े को इस तरीके से घुमाएंगे और यहाँ से पाँच इंच की दूरी पर मार्क कर लेंगे। इस पर हम टक्स की सिलाई चलाएंगे। तो ये देखिए अंदर की ओर दबाते हुए लॉक लगा लेंगे और ऊपर की ओर साढ़े चार इंच पर मार्क कर लेंगे। इसी मार्क से मिलाते हुए हम सिलाई चला लेंगे तिरछे में और धागे की कटिंग कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से टक्स की हमने सिलाई चला लिया है। तो सेम इसी तरीके से हमने दूसरे पार्ट को भी तैयार कर लेना है। ये देखिए यहाँ भी मैंने टक्स की सिलाई चला लिया है और यहाँ भी मैंने लटकन लगाकर तैयार कर लिया है। सभी रस्सी पर लटकन लगाने के बाद फाइनल इसे हम बांध लेंगे। ये देखिए दो बार इसे हम बांध लेंगे अच्छे से टाइट से। तो फ्रेंड्स अगर आपका ब्लाउज पीस थोड़ा हैवी है तो आप इस पर रेडीमेड लटकन भी लगा सकते हैं, उसमें ये और भी बहुत प्यारा लगेगा। तो ये देखिए इस तरीके से अच्छे से यहाँ पर हमने गांठ बांध लिया है। तो इसी के साथ आज का हमारा यह डिज़ाइन भी कंप्लीट हो गया है। तो फ्रेंड्स आपको यह डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स वैसे तो ये रस्सी बांधने के बाद खुलेगा नहीं, पर फिर भी आप यहाँ पर हुक और आई लगाना चाहते हैं तो भी लगा सकते हैं, उसमें ये और भी अच्छे से लॉक हो जाएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो यहाँ तक पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके की नई नई डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।